सौधी इंट्रेटेन्मेंट अथार्टी और सौधी एलाइन्स के एक शराकतदारी मुआहिदे के तहट एक लाग चालीस हजार मीटर पर बनाये गए ब्लीवाट सिटी में इस साल तीन बड़े बोईंग ट्रिपल सेवन तयारों को भी मुंतकिल किया गया इन नाकारा तयारों को दुकानों, रेस्तुरान और बच्चों के लिए इंट्रेक्टिव तजर्बात के लिए मक्तस किया गया है इस मकसद के लिए इन तयारों को बजरिया रोड जग्दा से रियाज तक मुंतकिल किया जाना था एक वीडियो क्लिप तेजी से सोशल मेडिया पर वाइरल हो रहा है जिसमें इन तीन देव हेकल तयारों की मुंतकिली को दिखाया गया है जहां इन्हें रियास सीजन के दोरान ब्ली वाल्ट रनवे के एवंट्स में इस्तिमाल किया जाएगा एक तयारे की लंबाई तकरीबन 64 मेटर जबके इसके फ्यूजलेज की चोड़ाई 6,2 मेटर है इन तयारों ने तकरीबन 1000 किलो मेटर से ज्यादा जमीनी फासला ते किया जबके तयारों को अपने साइज और वजन के बाइस बड़े चेलिंजिस का सामना करना पड़ा का अपनी सर्विस के दोरान इंत्याई सुस्त रवी का सफर भी रहा होगा क्यूंकि अपने उरूच के दिनों में ये तयारे 905 किलो मिल्टर फी गंटा की रफ्तार से उड़ते रहे हैं इन तयारों को पांच साल कबल सौधी अर्लाइंस के बेड़े से हटा दिया गया था दुनिया के कई मुमालिक में जमीनी रास्ते से नाकारा हवाई जाजों की नखलो हमल आम बात है लेकिन जहाज के धांचे को अलग किये बगेर इस साइस की तीन तयारों की मुन्तकिली सौधी अरब में अपनी नोयत का पहला वाक्या तसवर किया जा रहा है रियाल मुन्तकिल किये गए तयारों में HZAKG मार्च 1998 में सर्विस में दाखिल हुआ और इसी सितंबर 2016 में सर्विस से हटा दिया गया ये पहला 200 ERB 777 तयारा है जिससे सौधी एरलाइन्स की सर्विस से हटा आया गया दूसरा तयारा HZAKG सितंबर 1998 में सर्विस में दाखिल हुआ और इसी सितंबर 2016 में सर्विस से हटा दिया गया HZ-AKP Registration के साथ तीसरा तयारा मार्च 1999 में सर्विस में दाखिल हुआ और इसी जून 2017 में सर्विस से बाहर कर दिया गया ये मॉडिल अब भी दुनिया भर में कई कमपणियों के साथ खिद्मत में है जिन में United State of America जो आज तक बुइन के तयार करदा दूसरे तयारे 200 B777 को चलाती है जो के तकरीबं 30 साल पुराना है उमीद है आपको ये रिपोर्ट पसंद आई होगी मजीद ऐसी मालूमाती और दिल्चस वीडियोस के लिए चैनल सबस्क्राइब करना ना भूले